हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बेहतर होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम EVS का मॉक टेस्ट करने वाले हैं सीटेट दिसंबर के लिए। तो शुरू करेंगे दोस्तों वीडियो और आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन में। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। पहला क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन आपके लिए है। क्या दोस्तों है? झील, झरना, तालाब, पहाड़ी, नदी। उपरोक्त सूची में से जो लिस्ट दी गई है इसमें से ऑड कौन सा है दोस्तों, भिन्न कौन सा है? चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ से झील, झील का संबंध पानी से हो जाएगा, झरना का संबंध पानी से हो जाएगा, तालाब का संबंध दोस्तों पानी से हो जाएगा, नदी का संबंध भी आपका पानी से हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपका पहाड़ी जो है इसका पानी से संबंध नहीं है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों? आपका पहाड़ी जो है ये एकदम सही आंसर हो जाएगा, पहाड़ी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन शानदार दोस्तों, इसमें देखिएगा बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है और एक एक क्वेश्चन को क्रैक करेंगे, अपना टेस्ट करेंगे, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों कि कितना आपने किया है। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए, आपके स्टेटमेंट दिए गए हैं। ये स्टेटमेंट कह रहा है दोस्तों, गुजरात में लोग दाल के साथ चपाती खाते हैं, ठीक है, और दाल में शक्कर डाल के खाते हैं। ये आपका स्टेटमेंट फर्स्ट है। सेकंड क्या है, केरल में अधिकतर लोग किसी भी करी के साथ टैपियोका खाते हैं। वहाँ टैपियोका जैसे अपने यहाँ उत्तर भारत में हम लोग शकरकंदी टाइप से खाते हैं, इस तरीके से दोस्तों केरल में टैपियोका होता है तो वो खाते हैं। सी स्टेटमेंट कह रहा है कश्मीर में लोग नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली खाते हैं, ठीक है। डी स्टेटमेंट है गोवा के लोग सरसों के तेल में बनी मछली खाते हैं। अब इसमें से सही कौन सा है, ठीक है, देखेंगे। गुजरात के लोग दाल के साथ चपाती खाते हैं और दाल में शक्कर डाल के खाते हैं, आपका ट्रू स्टेटमेंट है। केरल में अधिकतर लोग किसी भी करी के साथ टैपियोका खाते हैं, बिल्कुल आपका ये भी ट्रू स्टेटमेंट है। तो आपका कश्मीर में लोग नारियल के तेल में तेल में बनी समुद्र की मछली खाते हैं, यहाँ दोस्तों आपका क्या है, कश्मीर के लोग सरसों के तेल में बनी मछली खाते हैं और आपका गोवा के लोग नारियल के तेल में बनी मछली खाते हैं। तो इसमें आपका उल्टा दिया गया है, यानी गोवा का कश्मीर में, कश्मीर का गोवा में। तो ये आपके दो ऑप्शन क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। अगर यहीं पे आपका कश्मीर सरसों होता और गोवा दोस्तों, गोवा जानते हैं आप नारियल बहुत होता है, तो नारियल के तेल में बनी मछली गोवा के लोग खाते हैं। तो ऑप्शन फिलहाल ऊपर वाले दोनों सही हो जाएंगे, ए और बी, यानी पहला वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों समझ विकसित करनी है और बेहतरीन ढंग से आपको सीटेट क्रैक करना है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन दोस्तों है, नीचे दिए गए पक्षियों की वह कौन सी प्रजाति है जिसकी आंख मानवों की भांति उसके सामने की ओर होती है? इसमें देखिएगा बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। रर्जिन चिड़िया है आपका, बीवर पक्षी है, कलचिड़ी है या उल्लू है? तो दोस्तों इसका राइट जवाब जो होगा वो आपका उल्लू के साथ जाएगा। किसके? उल्लू के साथ चला जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। बढ़ेंगे अगला देखेंगे क्या है। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा ये भी बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है।
क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है, स्थान के साथ उस क्षेत्र के गांव और सामान्य घरों के सही विवरण का मिलान करना है। मोलन गांव असम में है, ठीक है, लिखा है आपका ब्रैकेट में। लद्दाख, मनाली, राजस्थान। अब इधर आपको इधर से मैच करना है, तो कीजिए मैच। देखिए मोलन गांव असम, हम जानते हैं दोस्तों असम में 10 से 12 फीट, सुनिएगा 10 से 12 फीट बांस की ऊंचाई पे घर बनाए जाते हैं, या अगर उसे मीटर में बोलें तो 3 से 4 मीटर लगभग हो जाएगा। तो आपका एज हो जाएगा वो किसके साथ, तीसरे के साथ जाएगा, ठीक है। लद्दाख में कैसे घर होते हैं? लद्दाख में दोस्तों आपके मिट्टी और चूने से पुती पत्थर की दीवारें होती हैं, लकड़ी के फर्श और लकड़ी की समतल छतें होती हैं। तो आपका बी जो जाएगा वो आपका 4 के साथ चला जाएगा। मनाली में क्या होता है? मनाली दोस्तों, मनाली में पत्थर व लकड़ी से बनी ढालू छत होती हैं, ऐसे घर होते हैं वहाँ, ठीक है। मनाली का हो गया। राजस्थान की बात करें तो दोस्तों छतें कटीली होती हैं, आप जानते हैं छत वहाँ जो आपका राजस्थान है वहाँ छतें कटीली होती हैं। एनसीईआरटी में सब कुछ दिया है, एनसीईआरटी भी मैं आपको करवाऊंगा। राजस्थान आपका डी पहला हो जाएगा, यानी राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों, बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर क्वेश्चन आपको अच्छे लगे और आपको हेल्प मिले इसमें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर तो आपको बताना ही है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए किस रोग के प्रकरण में डॉक्टर जो है रोगियों को गुड़, आंवला और हरी पत्तियों वाली सब्जियों को खाने की सलाह देते हैं? भाई मियादी बुखार हो गया, एनीमिया हो गया, चिकनगुनिया हो गया, डेंगू हो गया। किसमें आपको गुड़, गुड़ से दोस्तों कहते हैं खून बनता है, आंवला और हरी पत्तियां दोस्तों, हरी पत्तियां यानी इसका करेक्ट जो जवाब होगा, राइट ऑन आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा आपका, एनीमिया हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। खून की कमी, रक्ताल्पता बोलते हैं इसको। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला question very most important question, बहुत बार पूछा गया दोस्तों। क्या क्वेश्चन है? रेगिस्तानी ओक एक पेड़ होता है जिसका, जिसके बारे में कौन से स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। ए स्टेटमेंट कह रहा है रेगिस्तानी ओक एक वृक्ष है जो लगभग हमारी कक्षाओं जितना, अर्थात कितना, लगभग लगभग आपका 3 से आपका 4 मीटर लंबा होता है, ठीक है, अर्थात इसमें लिखा नहीं है, 4 मीटर लिख लीजिए, 4 मीटर लगभग लंबा होता है। इस वृक्ष की जड़ें इसकी ऊंचाई से लगभग चार गुना, तीस गुना होती हैं। इसकी जो जड़ जाती है दोस्तों, जैसे ये पेड़ है तो इसकी जड़, अगर पेड़ 1 मीटर का है तो जड़ दोस्तों इसकी 30 मीटर की होती है, ठीक है, 30 मीटर जड़ जाएगी, 30 मीटर, ठीक है, 30 गुना गहराई तक भूमि में नीचे जाती हैं। जब तक नीचे दोस्तों पानी नहीं मिल जाता है तब तक जाती हैं। अगला स्टेटमेंट कह रहा है यह अपने तने में जल संरक्षित करता है, बिल्कुल सही बात है, या दोस्तों अपने तने में जल संरक्षित कर लेता है इस तरीके से, ठीक है।
और चौथा स्टेटमेंट कह रहा है यह वृक्ष अबू धाबी में पाया जाता है। कहाँ दोस्तों? अबू धाबी। ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। यह वृक्ष कहाँ पाया जाता है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ये याद रखिएगा। तो इसमें कौन से स्टेटमेंट सही है? आपका ए बी सी सही है और आपका डी ऑप्शन गलत है। आपसे पूछ रहा है सही नहीं है तो आपका डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा। अगला क्या है? अगला दोस्तों बढ़ेंगे, क्वेश्चन कह रहा है व्यवसाय में रूढ़िवादी छवि के मुद्दे के प्रति विद्यार्थियों को संवेदनशील करने का प्रभावशाली तरीका क्या हो सकता है? सामाजिक मीडिया, नुक्कड़ नाटक, समाचार पत्र, रेडियो। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट सबसे परफेक्ट जो आंसर होगा नुक्कड़ नाटक होगा। इसके माध्यम से दोस्तों ये प्रभावशाली एक इफेक्टिव तरीका होगा किसके लिए? व्यवसाय में रूढ़िवादी छवि के मुद्दों के प्रति विद्यार्थियों को संवेदनशील करने के लिए। ठीक है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से पक्षियों का वह जोड़ा चुनिए जिनकी दृष्टि इतनी श्रेष्ठ होती है कि वह हमारी तुलना में वस्तुओं को चार गुनी चार गुनी दूरी से स्पष्ट देख सकते हैं। यानी हम अगर एक किलोमीटर देख सकते हैं तो वो पक्षी चार किलोमीटर तक देख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? पहला ऑप्शन कह रहा कौवा और उल्लू, दूसरा चील और गिद्ध, सी कह रहा कलचड़ी और गरुड़, और डी आपका है बसंत गौरी और कौवा। तो इसका दोस्तों राइट जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा चील और गिद्ध, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये आपका सीटेट में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। अगला क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से मच्छरों द्वारा फैलने वाले दो रोगों के जोड़ों को चुनिए। एक पेयर, इसमें पेयर में दिए हैं आपके ऑप्शन, इसमें से ऐसे दो रोग चुनिए जो मच्छर के द्वारा फैलते हैं। तो दोस्तों इसमें हैजा मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है, हैजा मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है, चिकनगुनिया और आपका मियादी बुखार जो है वो भी आपका मच्छर द्वारा नहीं फैलता है, टाइफाइड। ठीक है, मियादी बुखार यानी टाइफाइड, हैजा यानी कॉलरा। तो आपका राइट जवाब जो होगा दोस्तों मलेरिया और डेंगू एक ऐसे मच्छर हैं, मतलब ये ऐसे रोग है जो मच्छरों के द्वारा फैलते हैं। ठीक है, इनकी सिनकोना आपका एक वृक्ष आता है सिनकोना ट्री, उससे कुनैन नाम की दवाई बनाई जाती है, ये भी याद रखिएगा, कुनैन नाम की दवाई मलेरिया के रोगियों को दी जाती है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है आपका, किसी शहर के मानचित्र के निचले दाएं भाग पर नीचे दिया गया पैमाना छपा है। पैमाना क्या दोस्तों? एक सेंटीमीटर बराबर आपका 950 मीटर। यानी अगर मैं आपको बात करूं भाई मैप पे बिल्कुल तो परफेक्ट दे नहीं सकते, इतना लंबा मैप तो बना नहीं सकते, तो कुछ एक मानक ले लेते हैं, कुछ पैमाना ले लेते हैं। तो एक सेंटीमीटर 950 मीटर के बराबर मानचित्र पे लिया गया। अब बताइए दो स्थलों के बीच, स्थल आपका ए और ये स्थल कोई जगह बी, ठीक है, इनके बीच की दूरी जो है 19.2 सेंटीमीटर किस पे मापी गई? मैप पे मापी गई। तो इन दोनों स्थलों के बीच की वास्तविक दूरी क्या होगी? देखिए बहुत शानदार आपका क्वेश्चन है।
19.2 सेंटीमीटर मापी गई मैप पे, एक सेंटीमीटर 950 दिया है तो दोस्तों 19.2 की मल्टीप्लाई कर देंगे 950 से, ठीक है। और फिर आप क्या करेंगे, ये तो मीटर में आएगा, आंसर आपका किलोमीटर में है, तो इसे 1000 से डिवाइड कर देंगे। भाई मीटर को अगर किलोमीटर में कन्वर्ट करना है तो आपका 1000 से 1000 से डिवाइड कर दोगे, लगभग लगभग दोस्तों 18 किलोमीटर आंसर आ जाएगा, 18 पॉइंट कुछ आएगा, लेकिन ऑप्शन आपका 18 है, तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा। अब बताइए, लगभग हम लोगों ने 10 क्वेश्चन इस वीडियो में किए हैं, आपका स्कोर क्या रहा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों, रेगुलर क्लास आपकी होती है आपके A1 Educational Hub पे, मिलेंगे फिर से नेक्स्ट वीडियो के साथ, धुआंधार क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।